ये कहानी मेरे मामा के गांव की है। वहां गांव में मेरे दो मामा और उनका परिवार रहा करता था। सब कुछ अच्छा चल रहा था डॉट पर एक सड़क हादसे में मेरे बड़े मामा की मृत्यु हो गई। इसके कुछ समय पश्चात मेरी बड़ी मामी की मृत्यु भी हो गई। इसके बाद मेरे छोटे मामा और उनका परिवार भी गांव का घर खाली करके शहर आ गए। पर कुछ महीने बाद मेरे छोटे मामा को गांव के घर जाना पड़ा उसकी मरम्मत करवाने के लिए। उन्होंने गांव में मरम्मत का काम शुरू कर दिया। एक दिन शाम को मरम्मत का काम खत्म करके छोटे मामा रात के करीब आठ बजे छत पे खड़े थे। उन्होंने देखा कि नीचे मेरी बड़ी मामी खुले बालों में आंगन में टहल रही है। ये नज़ारा देख के मेरे मामा की आंखें फटी की फटी रह गई। वो तुरंत नीचे की ओर भागे। जैसे ही वो सीढ़ियों के पास पहुंचे उन्होंने देखा कि मेरी बड़ी मामी नीचे से चौथी सीढ़ी पर बैठी थी और पीछे गर्दन करके उन्हें घूर रही है। ये देख के मेरे मामा बुरी तरह डर गए और अपना होश खो बैठे। इसके बाद उन्हें सुबह जब होश आया तो वो पड़ोसियों के घर चले गए। उन्होंने पड़ोसियों को पूरा नज़ारा सुनाया। इसके बाद मेरे मामा की तबीयत बुरी तरह खराब हो गई। वो जल्दी से शहर आ गए पर उस रात को कभी नहीं भूल पाए।